हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to testbook dot com. I hope कि मेरी ऑडियो वीडियो आप तक अच्छे से जा रही होगी, लेकिन आप लोग भी मुझे यहाँ पे बता दीजिए कि मेरी ऑडियो वीडियो आप तक अच्छे से जा रही है कि नहीं। ठीक है, तो सारे के सारे दोस्त जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चाहे वो रेशमा हो, रिया हो, है ना, मौसम हो, सरिता हो, शौर्या हो, नेहा हो और निर्भय हो, सभी लोग बोल रहे हैं सर ऑडियो वीडियो बहुत अच्छे से आ रही है। आ, दोस्तों आज हम लोग बात करते हैं पहली सैलरी की। फर्स्ट सैलरी, पहला जब आपका वेतन मिलता है तो उसका एहसास शायद बहुत सारे लोगों ने किया हो, लेकिन बहुत सारे लोगों को वो एहसास अभी करना बाकी है। दोस्तों जो एहसास होता है ना, वो मुझे लगता है कि शायद सबसे सुखद एहसास होता है जब आप अपने माँ के लिए, अपने वालिद के लिए कुछ गिफ्ट लेते हैं, कुछ उनको उपहार देते हैं, भले वो बहुत छोटा सा हो, लेकिन वो शायद उनके लिए एक बहुत बड़ा सुकून का पल होता है। आज मुझे लगता है कि तुम में से बहुत सारे लोग शायद इस बात से मोटिवेट हो रहे होंगे कि हमको जब पहली सैलरी मिलेगी तो मैं क्या करूँगा, लेकिन उसके लिए, उस पहली सैलरी के लिए आपके रास्ते में बहुत सारे कांटे हैं। आपको जो है वो रेगुलर current affairs पढ़ना है, आपको जो है रेगुलर अपनी सेल्फ स्टडी से मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग में ऐसी कमांड हासिल करनी है कि कम समय में सारे प्रश्न हो जाएं। आपको मॉक टेस्ट लगातार लगा करके आप एग्जाम एनवायरनमेंट में जा करके कुछ अलग ना महसूस हो, वो हासिल करना है। और मैं तुमको यकीन दिलाता हूँ वो दिन दूर नहीं है। मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोग जो है वो क्विट कर देंगे, बहुत बार आपका भी मन करेगा यार मेरे से नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी जो खड़ा रहेगा, कई बार असफलताओं के बाद उसको सफलता जरूर मिलेगी। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप भी अपने घर वालों के, अपने चाहने वालों के चेहरे पे मुस्कान लेकर के आएंगे और अपनी पहली सैलरी का इंतजाम आज से कर पाएंगे। तो दोस्तों आज हमारी 29 जुलाई है और आज हम लोग वापस से अपने इस current affairs के शो में बात करने वाले हैं कि आए हो निभाने को जब किरदार जमीन पर, तो कुछ ऐसा करके चलो कि जमाना मिसाल दे तुम्हारी। अरे भाई, जो धर्मेंद्र था वो तो यार गजब लड़का था, क्षितिज ने तो पूरे बिहार में तहलका मचा रखा था, है। फातिमा जो थी वो सुबह सुबह उठ करके पढ़ाई करती थी और आज देखो बढ़िया पोस्ट पर पहुंच गई है। तो तुम्हारी मिसाल देनी है, क्योंकि आज मेरे जितने भी टाइगर लोग हैं ना, आज हमारा नेशनल टाइगर डे है। नेशनल टाइगर डे 1400 से लेकर के लगभग 3000 तक टाइगर्स हमने पहुंचा दिए हैं। तो इंटरनेशनल टाइगर डे यहाँ पर आज 29 हमारा जुलाई को होता है। याद रखिएगा हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा टाइगर मध्य प्रदेश और कर्नाटक में पाए जाते हैं। तो ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आप यहाँ पर अपने एसएससी स्टेनोग्राफर की, एसएससी हमारे बोल सकते हैं कि सीजीएल की, एसएससी सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हो, तो आप ये SuperCoaching में ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर बेस्ट वीडियो से आप अपने कंटेंट जो है अपना जो वाला पोर्शन उसको मजबूत कर सकते हो और हमारे साथ जुड़ करके रिवीजन कर सकते हो डेली। दोस्तों इसके लिए आप coupon code pack pass sorry Pankaj C, मतलब SuperCoaching में ये वाला कूपन कोड लगेगा, मतलब पंकज चौबे, तो पंकज सी लगा सकते हो और आपको यहाँ पर तीन महीने, छः महीने और एक साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। यहाँ पर ना केवल आपको क्या मिलने वाला है, क्लासेस मिलेंगे, यहाँ पर आपको स्टडी नोट्स और मॉक टेस्ट भी मिलेगा सारा का सारा। दोस्तों लेकिन यहाँ पर मॉक टेस्ट हमने कॉन्सेप्ट तो सर बिल्ड कर लिया है, लेकिन अभी मॉक टेस्ट जो है हमारा खत्म होने वाला है। तो मॉक टेस्ट को रिन्यू करने के लिए क्या करेंगे, मॉक टेस्ट को रिन्यू करने के लिए आपको लगाना है कूपन कोड पी ए से पंकज, सी से चौबे और P A S S, pack pass coupon code लगाइए और यहाँ पर आपको ये तीन सौ साठ रुपये में ये ईयरली TestBook पास मिल जाएगा। कितने में? तीन सौ साठ रुपये में। सही है ना भाई? तो तीन सौ साठ रुपये का कुछ ही दिन बाकी है, रिन्यू कर लो। तो भैया देखो, ये क्लास की पीडीएफ हमारे इस वाले टेलीग्राम चैनल पर GK GS with Pankaj Chaubey sir, या आपको अंत में दिए गए टेलीग्राम चैनल पर लिंक पर क्लिक करना है और जुड़ जाना है। तो ये तो हो गई हमारी कौन सी बातें, ये तो हो गई हमारे कुछ काम की बातें जो आप यहाँ पर डेली आप इसको फॉलो करते हो, कूपन कोड का इस्तेमाल करते हो, रिन्यू करते हो। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं जो हमने कल पढ़ा था क्या वो हमारे दिमाग में है कि नहीं है, जो हमने पढ़ा था वो हमारे दिमाग में है कि नहीं है, ये बात हम देखने वाले हैं, है ना। मैंने यहाँ पर पूछा था सुबेरे अपने कमेंट में, आप में से कितने लोग जिम जाते हैं, तो आ, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो थोड़ा सुबेरे टहलिए, थोड़ा योगा करिए, थोड़ा अपने वर्जिश करिए, ये सारी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लेकर के आइए। फिट और फाइन रहना बहुत ज़रूरी है। चलिए तो शुरू करते हैं रिवीजन कल जो हमने पढ़ा था उसका। आगामी राष्ट्रमंडल खेलों में हमारे एक स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एक पहल चालू की है, नाम क्या है उस पहल का नाम बताइए जल्दी से। इनिशिएटिव फॉर द हमारे इनकरेज करने के लिए, तो जनता ने बताना शुरू कर दिया hashtag hashtag support for India कर दे क्या, क्यों शैलेंद्र, विभा, ऋषि क्या कर दे? तो यहाँ जनता बोले सर यहाँ पर करिए create for India, hashtag create for India, जिसने लोग बोल रहे हैं नंबर उनको मिल जाएगा, सही जवाब है। यहाँ पर दोस्तों ग्रीनको ग्रुप ने किसके साथ टाई अप किया है, किसके साथ टाई अप किया है for renewable energy, renewable energy के लिए किसके साथ टाई अप किया है? Bharat Petroleum Gas Authority of India, Reliance Petroleum, oil मतलब ओएनजीसी जिसको हम लोग बोलते हैं। बच्चों का जवाब शुरू आना शुरू हो गया। सर अलका मित्तल के बारे में बात की थी हमने, हम लोगों ने राजश्री जी के बारे में बात की थी। यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा, कोलंबिया में ओएनजीसी विदेश ने अपना नया कारखाना भी स्थापित किया। कहाँ पे किया है? कोलंबिया में, याद है ना सभी को? तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए ओएनजीसी। ओएनजीसी जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित हमारे कौन से ऐसे हैं जो हमको छोड़ करके गए? एक रुपए के डॉक्टर के नाम से फेमस, शायद हम सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ी ऊर्जा का स्रोत क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर दिनेश को लग रहा है, है ना, शैलेंद्र को लग रहा है सर यहाँ पे सही जवाब होना चाहिए, है ना, कौन सा? That was a Susovan Bandyopadhyay, one rupee doctor, बहुत ही शानदार कैरियर इनका और हम सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़े ऊर्जा के स्रोत है।
तो यहाँ पर सुवर्ण बंदोपाध्याय जिन्होंने ये बताया कि भैया पैसा सब कुछ नहीं होता है, जिंदगी में मानवता नाम की भी चीज होती है। आपको बताना चौवालीसवां जो ओलंपियाड है इसकी मेजबानी कौन से शहर में की गई? तीस साल के बाद एशिया में लौटा है ओलंपियाड और हिंदुस्तान में पहली बार हो रहा है। थम्बी यहाँ का जो है वो क्या है? मस्कट है। और याद रखना यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेगा। सही जवाब जाएगा चेन्नई। चेन्नई जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। पाकिस्तान ने बाइकआउट कर दिया है हमारे ओलंपियाड का कि भैया हम ओलंपियाड में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, इंडिया करा रहा है। लो भाई साहब, ये भी कोई बात होती है क्या? यहाँ पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, यहाँ पर पांच देशों ने इसको 1998 में बनाया था, है ना। लेकिन अब एक देश जो है बोला कि भैया हम इसमें नहीं रहेंगे, तुम लोग जो है वो सही लोग नहीं हो, हम तुम्हारा साथ नहीं देंगे। तो कौन सा वो देश है? तो यहाँ जनता बोली है सर रॉस को अगर बात करेंगे तो ये हमारी रसिया की क्या है, रसिया की हमारी स्पेस एजेंसी है जिसने कहा कि भैया 2024 में हम ये छोड़ देंगे। 1998 में बनाया गया था, रसिया ने इसको छोड़ने का फैसला किया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ओडीआई वर्ल्ड कप 2025 महिलाओं की मेजबानी कौन कर रहा है? सर ने आपको कॉमनवेल्थ से लेकर के वर्ल्ड कप तक, हमने एशियन गेम्स से लेकर के साउथ एशियन गेम्स तक सब कुछ रटाया है दोस्तों। अगर तुम्हारा ये गलत हो गया ना तो भैया याद रखना, मेरी मेहनत ये सुबेरे उठ करके जो मैं आता हूँ डेली, मेरी मेहनत बेकार जाएगी और मेरी मेहनत को बेकार नहीं जाना वो तुम्हारे हाथ में है। और सिलेक्शन लेना तो फिर सिलेक्शन की बात नहीं करते, पहले सीखने की बात करते हैं। हिंदुस्तान में हो रहा है, हिंदुस्तान में हो रहा है। अच्छा दोस्तों एक बात तो 2025 का जो चैंपियंस ट्रॉफी है ये कहां पर हो रहा है क्रिकेट का? चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का कहां पे हो रहा है? ये हमारे मेल क्रिकेट का है। सारे बच्चे जवाब देंगे। तो तुषार बोल रहा है सर ये जो है ये हो रहा है जहां पर होने की उम्मीद हो सकता है कि टाल दिया जाए, क्योंकि वहां पर एक अनिश्चितताएं बनी रहती हैं और वो तुम्हारा फेवरेट देश है, है <laughs> तुम्हारा फेवरेट देश पाकिस्तान, पाकिस्तान यहाँ पर होना चाहिए, है ना। पाकिस्तान में ये हमारा 2025 का चैंपियंस ट्रॉफी है, लेकिन सुरक्षा के कारणों की वजह से इस पे हमेशा क्वेश्चन मार्क रहते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, पांच नए रामसर साइट्स हमारे बनाए गए। आप सभी लोगों ने देखा पांच रामसर साइट्स, तीन जिसमें से तमिलनाडु के हैं और हमारा एक मध्य प्रदेश का, एक मिजोरम का है। सभी को नाम याद है ना? सभी को याद होंगे, कल आपने आप लोगों ने याद भी किया था। तो यहाँ पे अंता बोला सर सही जवाब होना चाहिए कि हमारा जो यहाँ पर नाम नहीं है वो गोविंद सागर है। हिमाचल प्रदेश में ये आपका झील है गोविंद सागर, ये यहाँ पर नहीं होगी, तो यहाँ पर हमने क्रॉस लगा दिया, ये इसमें शामिल नहीं है। कल रामसर साइट हो गया हमारे 54। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा quick reaction fighting vehicle medium, दोस्तों ये हमारे फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जाता है। क्या फुल फॉर्म है? Quick reaction fighting vehicle medium. ये हमारे इंडियन आर्मी के किसके द्वारा बनाया गया है? ये एक ऐसा व्हीकल है जिसका इस्तेमाल इंडियन आर्मी अपने अलग-अलग जगहों पर करेगी। तो सारी जनता यहाँ पर जवाब दे रही है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। मेरे को भी लग रहा था कि Tata advance system limited, Tata advance system limited ने इसको बनाया हुआ है। नाम यहाँ पर चार टिक कर देंगे, नंबर लेंगे, आगे बढ़ो। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं बलविंदर सरफी की। बहुत बढ़िया सिंग, सिंगर थे, डांसर थे, पॉलिटिशियन थे या लॉयर थे। हैं, पॉलिटिशियन तो नहीं थे, तो यहाँ पर जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए, all politicians are actor but all actor are not politicians. यहाँ पे आपको बताना है सम एक्टर आर पॉलिटिशियंस सही है कि नहीं। तो ये एक सिलॉक का क्वेश्चन है जो मैंने पूछा था। यहाँ पर जो बलविंदर सरफी की बात करेंगे तो ये हमारे सिंगर हैं, ये हमारे आ, इनका कल निधन हुआ। बात की थी कल हम इनके बारे में। कल हम लोगों ने एक और बात की सबसे अमीर महिला की, शॉर्टकट के ऊपर ही बात कर रहे थे। रोशनी है, किरण है, सावित्री है या फागुनी नायर है, इनमें से कौन है हमारे पूरे इंडिया की सबसे करोड़पति महिला? तो सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं sir there is network issue in my mobile. तो एक काम करो, अपने पापा का मोबाइल से धीरे से नेटवर्क ऑन कर दो, है ना, और ये वीडियो देखो। तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर रश्मि ना, रोशनी नादर होना चाहिए। रोशनी नादर जो कि हमारे आई आई आईसीएल टेक्नोलॉजी के प्रमुख हैं, ये बहुत पैसा रखी हुई है, हमारे कि नहीं। और इन्होंने सबसे पहले तो जाहिर कर दिया है। हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे लोग हैं जिनके यहाँ पे इतना पैसा रखा हुआ है कि हमारे जब छापा मारती है कोई एजेंसी तो वो अपने साथ नोट गिनने वाली मशीन लेके जा रही है, कमरे खोले जा रहे तो खाली नोट नोट निकल रहा है, समझ रहे हो कि नहीं है? आप लोग जानते हो कि बंगाल में अभी हमने कल न्यूज़ देख रहे थे, खैर उनके ऊपर बात नहीं करेंगे। एससीओ की जो विदेश मंत्रियों की मीटिंग हुई है, आ, ये कहां पर हुई है? एससीओ मतलब शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशंस जो है, इनकी मीटिंग कहां पर हो रही है? अजरबैजान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, तजाकिस्तान। तो सारे बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं। <clears throat> सारे बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। और इनकी जो मीटिंग है वो कहाँ पर होने वाली है? समरकंद में। समरकंद में हमारे हेड्स की मीटिंग होने वाली है, ये भी याद रखना है। एससीओ की सारी जानकारी मैंने आपको दे रखी है। सीआरपीएफ का तैतीस एट्टी थ्री स्थापना दिवस है, ये कहाँ कब मनाया जाएगा? 27 को, 26 को, 27 को या 28 को? देखो दो बार 27 से बोल दिए हमारे कि नहीं, दिमाग में वही है, 27 को सीआरपीएफ डे होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं सर सीआरपीएफ की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में अंग्रेजों ने की थी, और यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, बिल्कुल सही जवाब है। 27 जुलाई जितने लोग बोल रहे हैं जवाब लेके भाग रहे हैं, बिल्कुल तेजी से उड़ रहे हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारा कल का रिवीजन, जो भी हमने कल पढ़ाया आप लोगों ने यहाँ पे साबित किया है कि सर हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, और अभी जल्दी मैं एक मंथली रिवीजन भी कराऊंगा आप लोगों के लिए, है ना, क्योंकि ये महीना खत्म होने वाला है। तो ये महीना जब खत्म होगा तो मंथली रिवीजन की बहुत सख्त आवश्यकता होती है, तो वो आप लोगों का कराया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की कौन सी ऐसी प्रमुख हेडलाइंस हैं जो हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है? कॉमनवेल्थ के फ्लैग विनर से लेकर के नोबेल के शांति प्राइज विनर की मृत्यु हुई, वहां की भी हम लोग बात करेंगे। तो आज की हेडलाइंस फिर से चुन चुन के परख परख कर लाई गई हैं, ध्यान से देखेंगे। और मैं अब यकीन दिलाता हूं, आप रोज सुबह अगर आ रहे हैं तो आप सिलेक्शन से 4 नहीं 8 कदम अब आगे हो चुके हैं लोगों से। चलिए शुरू करते हैं अपनी हेडलाइंस को। यहां पर Dinesh Sahara life time achievement award institute for the first time, Dinesh Sahara foundation DSF को यहां पर हमारे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है in the excellence of music. तो हम यहां पर बात करेंगे इस पूरे के पूरे हम लाइफ टाइम अवार्ड के बारे में।
ठीक है, तो दिनेश सहारा फाउंडेशन ने Dinesh Sahara life time achievement award की शुरुआत की है और ये इसके ऊपर बात करेंगे हम लोग। पीवी सिंधु और हमारे हॉकी के कप्तान, क्या नाम बाबू? पीवी सिंधु और हॉकी के कप्तान मनप्रीत सिंह ने हमारे कॉमनवेल्थ गेम्स में झंडा लेकर के चलने का जो है वो इनको क्या दिया गया है, इनको जिम्मेदारी दी गई है। तो पीवी सिंधु और हमारे मनप्रीत सिंह कॉमनवेल्थ गेम्स में फ्लैग बियरर बनेंगे, मतलब किसमें, ओपनिंग सेरेमनी में, और जो हमारी क्लोजिंग सेरेमनी होती है उसमें भी होते हैं। एग्जाम में देखना है कि भैया ओपनिंग सेरेमनी पूछ रहा है कि क्लोजिंग, तो अभी हम ओपनिंग की बात कर रहे हैं, तो ये हमारे चलने वाले पीवी सिंधु और हमारे कौन, मनप्रीत सिंह। दोस्तों यहाँ पर एक हमारे बहुत बड़े राइटर जिनका कल देहांत हुआ है, असमिया लेखक जिनका नाम है अतुलानंद गोस्वामी, 87 की एज में इनका निधन हो गया। दोस्तों ये ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित है। डिटेल में बात करनी है क्योंकि एग्जाम में सिर्फ नहीं पूछेंगे अतुलानंद जी क्या थे, पूछेंगे इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार या इनको जो भी पुरस्कार मिला कब मिला, डिटेल में बताने वाली है। अभी हेडलाइंस देख लो। Leo Rose largest pink diamond in 300 years found in Angola. Angola में सबसे बड़ा पिंक कलर का डायमंड पाया गया है और ये अपने आप में बड़ा दुर्लभ है। आप लोगों को फोटो भी दिखाएंगे और अंगोला के बारे में भी बताएंगे कहां पर है ये। यहां पर हमारे Leicester cricket ground named as the Sunil Gavaskar, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का। हमारे इंग्लैंड का लिसेटर जो क्रिकेट का ग्राउंड है उसका नाम क्या रखा गया है? अरे बोलो यार, जो लोग सो रहे हैं वो तो और चिल्ला के बोलेंगे। उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम रखा गया है सुनील गावस्कर। विभा बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो यहां पर <clears throat> ठीक है, तो यहां पर सुनील गावस्कर जो है यहां पर नाम रखा गया है। तो निर्भय अपना आज जो है वो एड्रेस बता देना, मैं तुमको मोबाइल भेज दूंगा, ठीक है। Cabinet approved competition amendment bill, यहां पर हमारे कैबिनेट ने एक कंपटीशन अमेंडमेंट बिल जो है इसको यहां पर पास किया है, ठीक है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दो दशक पुराने प्रतिस्पर्धा अधिनियम संशोधन के लिए एक विधेयक को मंजूरी दी है। तो कंपटीशन बिल क्या है यहां पर भी हम लोग बात करेंगे। मंकी पॉक्स को पहली बार किसी देश ने अलग वायरस की तरीके पहचान किया है, तो वो है हमारा देश भारत। एनआईवी मतलब national institute of virology Pune ने मंकी मंकी पॉक्स को एक अलग वायरस स्ट्रेन को खोज करके दुनिया को बताया है। और याद रखिए जल्द ही इसका वैक्सीन ये हमारा जो इंस्टीट्यूट है वो बनाने वाला है। तो आप लोगों को मंकी पॉक्स के केसेस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन राहत की बात है कि इसके ऊपर स्टडी हो चुकी है और यहां पर जल्दी इसकी वैक्सीन आ जाएगी, लगवाने के लिए तैयार हो जाइए। इंडिया ने पहली बार वेस्ट इंडीज को उसके घर में क्लीन स्वीप किया। क्लीन स्वीप का मतलब है तीनों के तीनों ओडीआई मैचेस जीत लिए हैं।
है ना, तीनों के तीनों ओडीआई मैचेस जीत लिए हैं। आपको यहाँ पर इंडिया टीम की रैंक दिखाई दे रही है, तीसरी रैंक यहाँ पर पहुंच गई है। हिंदुस्तान, पाकिस्तान चौथे पे और इंडिया तीसरे पर है, ये देखिएगा। तो तीसरी हिंदुस्तान की रैंक और पहली बार वेस्ट इंडीज को तीन जीरो से हराया है। दोस्तों याद रखिएगा, मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया था, हिंदुस्तान के नाम एक अनोखा रिकॉर्ड दर्ज हो गया है। एक साल में सात कप्तान चेंज किए हैं, सात कप्तान, मतलब मुझे लग रहा है ग्यारह लोगों को कप्तान ना बना दे साल के अंत होते होते। तो सात कप्तान यहाँ पर चेंज किए गए हैं। शिखर धवन इस हमारे इस टूर्नामेंट के कप्तान है और यहाँ पर देखेंगे तीन जीरो से बीट करने के बाद पहली बार वेस्ट इंडीज को उसके घर में हराया। थ्री न्यू कंट्रीज हमारे एडेड इन द आईसीसी, यहाँ पर तीन नए देशों को आईसीसी मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने अपने उसमें ग्रुप में शामिल कर लिया है। तीनों के नाम बताएंगे, है ना, ओवरी कोस्ट, मोनाको, ये हमारे हैं जिनको कहा आ जाओ बेटा तुम भी क्रिकेट खेलो, आ जाओ। तो यहाँ पर हमने इन तीनों देशों को शामिल कर लिया है। तो दोस्तों हमारे जो ये current affairs की न्यूज़ थी हेडलाइंस के तौर पे आपने देखी, लेकिन अभी विश्लेषण करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको बताना है, ये आपके लिए है, कल का एक क्वेश्चन रह गया था। बाल रक्षा मोबाइल ऐप, इसको हमारे कौन से मंत्री ने चालू किया है? All India Institute of Ayurveda, ये किसने चालू किया? सभी बच्चों को एक बार खुल के जवाब देना है। <clears throat> यहाँ पर सर्बानंद सोनोवाल है, अनुराग ठाकुर है, अमित शाह है या राजनाथ सिंह है। सारे बच्चे जवाब देंगे। तो सभी बच्चों का जवाब आ रहा है कि सर यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए सर्बानंद सोनोवाल, इन्होंने बाल रक्षा ऐप जो है ये All India Institute of Ayurveda से इसकी शुरुआत की है। नाम क्या है? बाल रक्षा हमारा ऐप। तो सर्बानंद सोनोवाल जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। ये हमारे सर्बानंद सोनोवाल यहाँ पर इसका इनोग्रेशन कर रहे हैं और याद रखिएगा ये हमारे All India Institute of Ayurveda से, मेडिकल नहीं, से इसकी शुरुआत की गई है। दोस्तों इसका जैसे नाम से ही लग रहा होगा, ये जो बाल रक्षा ऐप है ये बच्चों में हो रहे हमारे अलग प्रकार के रोगों को निदान करके <clears throat> निदान करके जो है ये क्या करता है, माता पिताओं को उनको किस तरीके से निपटना है वो बताएंगे यहाँ पर। साथ ही साथ बच्चों के लिए टीकाकरण केंद्र उनके आसपास में कहाँ है वो भी यहाँ से आप देख सकते हैं। तो बाल रक्षा मोबाइल ऐप ये सभी हमारे आपके अगर कोई ऐसे हैं भाई हैं या बहन है तो उनके मोबाइल में भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिनसे उनको सारी जानकारी मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा ए आई आई ए है, मतलब आप अगर देख सकते हैं ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ हमारे आयुर्वेद, इसकी स्थापना मोदी जी ने दो हज़ार पंद्रह में की थी, एग्जाम में पूछा जा चुका है। और इसके जो प्रमुख हैं वो डॉक्टर तनुजा नेसारी हैं, है ना। तनुजा नेसारी जो है यहाँ के हमारे निदेशक है। तो याद रखिएगा आयुर्वेद इंस्टीट्यूट तनुजा नेसारी जी यहाँ के हमारे हेड है और यहीं से सर्बानंद सोनोवाल ने जो है वो किसकी शुरुआत की है, बाल रक्षा मोबाइल ऐप की। तो ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछने की संभावनाएं प्रबल है। अब आपसे अगर पूछा जाएगा सर्बानंद सोनोवाल हमारे देश के कौन है, तो इनके पास कई सारे मंत्रालय हैं, जैसे कि आयुष मंत्रालय, योगा <clears throat> है ना, आयुर्वेद, यूनानी, ये सारी जो योगा जो हमारा लेकर के एक मंत्रालय बनाया गया था, आयुष मंत्रालय, वो इनके पास है। इसके अलावा इनके पास जो है पोर्ट मंत्रालय भी है, पोर्ट मतलब बंदरगाह मंत्रालय भी है। दोस्तों ये राज्यसभा के मेंबर हैं, इसलिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। इससे पहले ये आसाम के सीएम थे। क्या थे? आसाम के सीएम साहब थे। और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, सॉरी इनका जो हमारा एमएलए जहां से थे वो मजूली आइलैंड था। मजूली आइलैंड शायद आपको पता होगा, ये हमारा पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है, मतलब नदी के बीच में सर बना हुआ है, बिल्कुल नदी के बीच में आइलैंड है और इतना बड़ा है कि इसको विधान सभा क्षेत्र के नाम से आप जानते हैं। अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं राज? बात समझ में आ रही है? चलिए विकास आगे चलते हैं और अगला प्रश्न बनाते हैं। <laughs> अगला प्रश्न आपके सामने है, हमारे राष्ट्रमंडल खेल जो है ये शुरू हो रहे हैं। अब आपको बताना है कि यहाँ पर भारत के ध्वजवाहक के रूप में किसको चुना गया है। मनप्रीत सिंह है, हिमा दास है, साक्षी मलिक है या एमसी मैरी कॉम है। बताइए क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर सारे के सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं। अनिल, तो पीवी सिंधु शायद ओलंपिक में दो बार मेडल जीतने वाली और हमारे देश के हॉकी टीम के कप्तान, नाम है मनप्रीत सिंह। मनप्रीत सिंह यहाँ पर और हमारे पीवी सिंधु, इन दोनों को हमारे ओपनिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक के रूप में चलने का जो है वो क्या मिला, सम्मान प्राप्त हुआ। तो हिंदुस्तान का झंडा लेकर के चलना हर एक इंसान के, हम बोल सकते हैं कि एक ख्वाब होता है, और जब उसको किसी ऐसे बड़े प्लेटफॉर्म पे मिलता है, मतलब उसने ये नहीं है कि उसको बड़े बाप का बेटा है, मतलब उसने खूब मेहनत की है, दिल लगा के मेहनत की है। जब लोग जो है अपने साथ आ, अपने साथ जो है लड़के लड़कियों के साथ घूमते हैं तो ये लग करके मेहनत करते हैं, और वही जज्बा तुम्हारे अंदर भी होगा ना, तो तुम भी उस सम्मान के हकदार बनोगे। तो फाइनली 28 जुलाई को ये हमारा गेम शुरू हो रहा है और एक खिलाड़ी, अगर आप सारी लिस्ट देखेंगे हमारे जो चोट की वजह से बाहर हो गए, एक खिलाड़ी टोटल पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसमें हमारे देश की ओलंपिक पदक विजेता और एक बार नहीं दो बार विजेता हमारे पीवी सिंधु को ध्वजवाहक के रूप में, और इनके साथ मनप्रीत सिंह जो है वो जा रहे हैं। तो मनप्रीत सिंह और हमारे पीवी सिंधु जो है यहाँ पर हमारे सम्मिलित हो रही है। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो पूरी जानकारी हम यहाँ पे कॉमनवेल्थ गेम्स की ले लेते हैं। आयोजन 28 जुलाई को हो रहा है, बर्मिंघम में हो रहा है। बाबू कहाँ पर हो रहा है? बर्मिंघम में ये हो रहा है, है ना। इसका जो हमारा थीम है ये क्या है? शुभांकर पैरी द बुल है। क्या बेटा? पैरी द बुल है। पैरी द बुल जो है इसका मस्कट है। हमारे यहाँ पे सबसे पहला जो कॉमनवेल्थ गेम है वो 1930 में हुआ था, और जितने भी हमारे आ, आ, ब्रिटिश कॉलोनीज कंट्रीज थे वो सब इसमें सम्मिलित हुए। ये हमारे कनाडा के हैमिल्टन में हुआ, हैमिल्टन के कनाडा में ये हमारा हुआ। अब दोस्तों हिंदुस्तान आज़ादी के बाद जो है इसमें शामिल हुआ वैंकूवर में, जिसमें इसको कोई मेडल नहीं मिला। और अंतिम जो है हमने जो प्रदर्शन था टोटल छाछठ मेडल हमने यहाँ पर जीते थे और हम तीसरे नंबर पे थे। याद रखिएगा हम तीसरे नंबर पे थे कॉमनवेल्थ गेम्स में 2018 में। गोल्ड कोस्ट में ये हमारा हुआ था। कहाँ पर? गोल्ड कोस्ट में ये हमारा हुआ था। ग्लासगो कल मैंने बोला था, उसके लिए मैं माफी चाहूंगा। तो ये गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुआ था 2018 में, जिसमें हमारी पोजीशन तीन थी। ठीक है, अब यहाँ पे अगर देखेंगे पहला हमारा जो स्वर्ण पदक है वो किसने जीता था, जितने लोग यहाँ पर एग्जाम देने वाले हैं फ्यूचर में वो सब इसको देखेंगे। ये हमारे मिल्खा सिंह ने, मिल्खा सिंह ने जीता था, फ्लाइंग सिख ने 1958 में। दोस्तों 2022 में नया क्या होने वाला है, तो महिला क्रिकेट टीम का जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट है वो आपको कॉमनवेल्थ में देखने को मिलेगा, और इसके बाद वाला जो ओलंपिक है उसमें हमारे क्रिकेट, मेल क्रिकेट भी जुड़ जाएगा, ठीक है ना। इस बार का जोश बढ़ाने के लिए हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने आ, बोल सकते हैं कि create for India, create the for India जो है ये हमने इस बार का कैंपेन चलाया था, ये भी याद रखना है। I hope ये आपको जो पीडीएफ में मिलेगा जरूर देख के जाइएगा, आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हमने यहाँ पर पूरी की पूरी जानकारी ले ली है कि पीवी सिंधु इससे पहले गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया 2018 के ओलंपिक में भी ध्वजवाहक के रूप में थी, ठीक है। और अब यहाँ पे अगर देखेंगे एक एथलीट्स जो हमारे जा रहे हैं उनके मतलब फाइनल एक हो चुके हैं, उनके भी ध्वजवाहक के रूप में मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु होंगी, ठीक है। बहुत बढ़िया, चलिए अगला प्रश्न बनाते हैं। लुओ रोज, लूलो रोज जो है ये हमारे पिंक डायमंड और सबसे बड़ा पिंक डायमंड जो है ये देखने को मिलता है साउथ अफ्रीका में, अंगोला में, घाना में, चाड में। बताइए क्या होना चाहिए। तो यहां पर जनता बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए। <coughs> यहां पर जो सही उत्तर होना चाहिए ये होना चाहिए हमारा Angola. Angola is right answer. दोस्तों यहां पर मैं कल आपको एक घटना के बारे में बताना चाहता हूं। एक महिला थी बेचारी, उसके पति का इंतकाल हो गया और उसके पास घर में दो बेटियां थी, घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं था, ठीक है। वो मध्य प्रदेश के पन्ना के पास में रहती थी, लकड़ियां चुन के लेके आ रही थी अपने बच्चियों को खाना खिलाने के लिए। अचानक उसके हाथ में कुछ चमकती हुई चीज आई, तो चमकती हुई चीज आई। अब उसने क्या किया, उसको Panna is famous for diamond, तो उसको लगा कि ये हीरा हो सकता है, लेकिन उसने कहा कि कहाँ मेरे को हीरा मिलने वाला है। जब वहाँ पर डायमंड, हमारे डायमंड ऑफिस है पन्ना में, जब वहाँ पर गई तो उसने बताया कि ये लगभग हमारा, उसने शायद 10 या 12 कैरेट का डायमंड है जो उसको मिला है, जिसकी मार्केट में अभी कीमत 20 लाख रुपए है। और यहाँ पर हमारी जो टीम थी उसने उस डायमंड को अपने पास ना रखते हुए बोला कि इस महिला को शायद ऊपर वाले ने बख्शा है, ऊपर वाले ने इसकी मदद के लिए ये डायमंड इसके हाथ में दिया है, तो पूरा का पूरा पैसा ऑक्शन के बाद उस महिला को दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर बोलते हैं कि अगर आप सच्चे दिल से काम करते रहते हो तो कायनात आपको मिलाने में लग जाती है, है ना। ऊपर वाला, आप, आप जिस भी ऊपर वाले को मानते हो आपके साथ लग जाता है, लेकिन परीक्षा लेता है, हर घड़ी परीक्षा लेता है। उस परीक्षा में उत्तीर्ण रहना बहुत जरूरी है और current affairs की क्लास लेना उतना ही जरूरी है। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर लुओ रोज की। तो लुओ रोज अंगोला में पाया गया, अभी 300 सालों में एक नायाब हीरा है। चलिए इसको देख लें। ये हमारा 300 साल में मिला सबसे बड़ा रेयर पिंक डायमंड है। ये पिंक डायमंड और ये कहां पर पाया गया? ये हमारे एक गरीब देश अंगोला में पाया गया। ये अफ्रीका के हमारे अगर देखेंगे तो साउथ अटलांटिक सी के आसपास ये हमारा देश है।
दोस्तों यहाँ की जो करेंसी है वो है लुआंडा। लुआंडा जो है यहाँ की करेंसी आपको देखने को मिलेगी किसकी, अंगोला की। अंगोला की करेंसी लुआंडा है। अब यहीं पर हमको ये पिंक जो है डायमंड पाया गया, और रेयर पिंक डायमंड है ना, believe to the largest found in 300 year. 300 सालों में इतना बड़ा हीरा कभी भी नहीं देखा गया। जो हमारा आ, बोल सकते हैं अंगोला जो है ये सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है जहां पर ये डायमंड पाया गया। दोस्तों 170 कैरेट का ये पिंक डायमंड लूलो रोज के नाम से जाना जाएगा, लूलो रोज के नाम से इसको जाना जाएगा। इसकी जो वेट है वो 34 ग्राम है भाई साहब, है ना। Miner in Angola discovered at the Lulo mines, ये diamond rich in north east, ये हमारा जो है लूलो माइंस में पाया जाता है और ये काफी ज्यादा पाया जाता है, लेकिन ये इतना बड़ा और इतना कैरेट का अभी तक नहीं पाया गया था 300 सालों में। तो I hope यहाँ की करेंसी आप लोगों ने लुआंडा देखी ली है। क्वांजा यहाँ की मुद्रा, कैपिटल लुआंडा है, क्वांजा यहाँ की करेंसी है, लोरेंको यहाँ के प्रेसिडेंट है और अफ्रीका कंटिनेंट है। नोबेल का पीस प्राइज जीतने वाले एक ऐसे व्यक्ति जिनका 25 जुलाई में देहांत हो गया और हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर के आ गया। दिमित्री मुराटोव हैं, डेनिस मुकेवेंगे हैं, डेविड ट्रिम्बल हैं या अबी अहमद है। बहुत बढ़िया दोस्तों, सही बताइए। तो नसीम बोल रहे हैं, सुरा, सूरज बोल रहे हैं, अनिल बोल रहे हैं, अनुराधा बोले, क्षितिज बोले। सर 3 नंबर पे टिक कर दे क्या? क्षितिज बोला 3 नंबर पे टिक कर दे अंकुर, अनिल, आज <clears throat> विमल 3 नंबर पे टिक कर दे। तो यहाँ पे जनता बोली है सर बिल्कुल सही जवाब है। डेविड ट्रिम्बल जो है बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इनके बारे में देख लेते हैं, ये कल हमको छोड़ के गए। नोबेल का पीस प्राइज मिला हुआ है इस बार 2021 का जो नोबेल पीस प्राइज है वो किसको दिया गया है? मारिया और दिमित्री मुरातोव को दिया गया है, है ना। ये इस बार के हमारे 2021 के पीस प्राइज है। लेकिन आज हम लोग बात करते हैं डेविड ट्रिम्बल की। तो डेविड ट्रिम्बल जिनको 1998 में जॉन ह्यूम्स के साथ नोबेल प्राइज दिया गया था, किस लिए? तो हमारे 98 में गुड, गुड फ्राइडे संघर्ष के दौरान इन्होंने उत्तरी आयरलैंड के क्षेत्र में जो है वो डिस्प्यूट जो रहे थे उसको समाप्त करने में मदद की। नॉर्दर्न आयरलैंड जो कि हमारा यूनाइटेड किंगडम उस पर क्लेम करता है कि वो उसका हिस्सा है, तो वहां के संघर्ष को समाप्त करने के लिए यूनाइटेड मतलब लंदन के साथ गुड फ्राइडे समझौता इन्होंने किया था। इस शांति के लिए इनको 1998 में नोबेल प्राइज दिया गया। अब यहां पर क्वेश्चन कैसे बनेगा कि जिनका हाल में निधन हुआ डेविड ट्रिम्बल, ये नोबेल प्राइज विनर है, इनको नोबेल प्राइज कौन से साल में मिला था? तो कितने लोग बना देंगे? जो लोग बना लेंगे वो बता देंगे 1998 में। और जैसे ये क्वेश्चन आप बनाएंगे आप कम से कम 1 लाख लोगों से आगे निकल जाएंगे, 1 लाख लोगों से आगे निकल जाएंगे, क्योंकि इसका सही जवाब बहुत कम लोगों को पता होगा। देखिए यहाँ पर इंग्लिश में भी कुछ बातें हिंदी में नहीं हो पाई थी, लेकिन यहाँ पर आपको इंग्लिश में दिखाई दे रही हैं कि पहली बार हमारा जो नोबेल प्राइज है 1901 में दिया गया था। ये अल्फ्रेड नोबेल के नाम से ये पुरस्कार दिया जा रहा था, जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी, और ये हमारे किसके, हमारे स्वीडन और नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। दोस्तों अगर हम बात करेंगे नोबेल प्राइज जो अभी रिसेंट में 2021 में दिया गया है वो मारिया रेस और दिमित्री मोराटोव को दिया गया है, जिन्होंने हमारे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए संयुक्त रूप से काम किया था। तो बहुत बढ़िया, यहाँ पर आप इन सारी चीजों को याद करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे।
अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सुनील गावस्कर के नाम पर इनमें से किस देश ने अपने एक स्टेडियम का नाम रखा है? क्या वो वेस्ट इंडीज है, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या बांग्लादेश? सारे बच्चे जवाब देंगे। बहुत बढ़िया। <clears throat> तो सारे बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर अगर आप यहाँ पर सुनील गावस्कर की बात करेंगे तो मैंने एक एग्जाम दिया था शायद 2016 में या याद है उससे भी पहले, उसमें किताब का नाम पूछा गया था कि सुनील गावस्कर की जो किताब है उसका नाम क्या है। तो सनी डेज, सारे नाम ऐसे सनीज वो करके था, तो सनी डेज जो है ये इस किताब का नाम है जो सुनील गावस्कर के। तो एक बार याद कर लेंगे क्योंकि अभी स्टैटिक क्वेश्चन हो गया। तो सनी सनी डेज जो है ये इनकी किताब का नाम है और इनके नाम पे स्टेडियम रखा गया है इंग्लैंड के लेसेस्टर में। तो यहाँ पे हम लोग पहले इनके बारे में न्यूज़ को देख लेते हैं। तो इंग्लैंड के लेसेस्टर में हमारे क्रिकेट ग्राउंड का नाम महान क्रिकेटर सुनील गावस्कर के नाम पे रखा गया है, ठीक है ना। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। सुनील गावस्कर का जो कैरियर है वो टेस्ट कैरियर चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। 125 टेस्ट में सबसे पहले 10,000 रन बनाने वाले ये खतरनाक खिलाड़ी 34 शतक लगाए, 34 शतक टेस्ट मैच में। मतलब उस समय जो है वो टेस्ट क्रिकेट का ज़्यादा बोलबाला था, लेकिन वनडे क्रिकेट भी जो है वो इनका कोई शुरुआत हुई थी, लोग इतने अच्छे तरीके से इससे अवेयर नहीं थे, लेकिन फिर भी यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। 1987 वर्ल्ड कप के बाद सुनील गावस्कर ने अचानक से संन्यास की घोषणा की और आजकल ये एक जिंदा दिल कमेंट्रेटर के तौर पर हम सभी को एंटरटेन करते हैं। तो सुनील गावस्कर के नाम पर लीसेस्टर का जो हमारा क्रिकेट ग्राउंड है यहाँ पर इंग्लैंड ने उनका नाम रखा हुआ है, तो ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और <clears throat> ठीक है, इसके पहले भी गावस्कर के नाम पर अमेरिका ने एक हमारे केंटकी इलाके में गावस्कर स्टेडियम बनाया था। तो अमेरिका ने केंटकी इलाके में गावस्कर स्टेडियम यहाँ पर बनाया था। तो यहाँ पर कितना एक इज्जत भरी बात होती है जब आपके नाम पर स्टेडियम के नाम रखे जाते हैं, जब आपके नाम पर जो है वो स्टैंड बनाए जाते हैं और आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़ है। सुनील गावस्कर के नाम पर लेसेस्टर में इंग्लैंड एक क्रिकेट स्टेडियम बना रहा है और यहाँ पर आपको सही जवाब मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर हमारे जितनी भी क्रिकेट की चीज़ें हुई हैं मैंने अटैच कर दी हैं, जैसे कि हमारे मोहम्मद सामी ने सबसे तेज 150 विकेट लिए हैं, रविचंद्रन ने कपिल देव का रिकॉर्ड तोड़ा है, सारी चीज़ें ऐड है। दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पे वापस से क्रिकेट से जुड़ा हुआ है। हमारे पूरे वर्ल्ड की जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है उसके हमारे एसोसिएट मेंबर में तीन कंट्रियों को जोड़ा गया है, तीन कंट्रियों को जोड़ा गया। इनमें से कौन सा नहीं है, कौन सा नहीं है? उज्बेकिस्तान, कोट दे अवियर है या जिसको ओवरी कोस्ट बोलते हैं, या कोड हमारा कंबोडिया, किसको नहीं जोड़ा गया है? तो यहाँ पर मोनाको कई लोग बोला सर मोनाको होना चाहिए। यार मोनाको तो बिस्किट होता है ना मोनाको, तो यहाँ पर मोनाको जो है वो सही जवाब है। यूरोपियन कंट्री है, फुटबॉल खेलने वाला कंट्री, कहाँ इनको क्रिकेट खिलाया दे रहे हो?
तो यहाँ पे Morocco is right answer, Morocco सही जवाब है, इसको शामिल नहीं किया है। तो कंबोडिया, ओवरी कोस्ट और उज्बेकिस्तान, ये तीनों के तीनों हमारे आईसीसी के नए मेंबर हैं, क्रिकेट खेलने वाले हैं। जल्दी से जरा ताली बजा के स्वागत कर दो। ये बेटा वो क्रिकेट खेलने वाले एसोसिएट कंट्री हैं जिनका नंबर ही नहीं आता है। तुम लोगों ने भी क्रिकेट खेला होगा तो तुम्हारे साथ साथ जो छोटे छोटे बच्चे खेलते होंगे ना, उनसे फील्डिंग करा लेते होगे और बैटिंग की बारी होती है कह दोगे तुम्हारी हो गई बैटिंग, जाओ कल खेलने आना। सेम वही वाले ये छोटे बच्चे हैं, अभी शामिल किए गए हैं, है ना। कौन? कंबोडिया, ओवरी कोस्ट और उज्बेकिस्तान, ये तीनों के तीनों हमारे नए एसोसिएट मेंबर हैं और क्रिकेट में इनका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर ओडीआई की एक रैंकिंग दिखाई दे रही है और यहाँ पर बाबर आजम जो है ये धमाकेदार तरीके से दिखाई दे रहे हैं। ये पिछले साल की रैंकिंग है। यहाँ पर विराट कोहली दूसरे नंबर पे थे, लेकिन विराट कोहली का इस 2022 में performance up to the mark नहीं रहा और ये तेरहवें नंबर पर आ गए हैं। तेरहवें नंबर पर विराट कोहली आ चुके हैं, लेकिन बाबर आजम कंटिन्यूअसली स्तंभ की तरह खड़े हुए हैं यहाँ पर नंबर एक पर, ठीक है ना। जो अच्छा खेलेगा वो आगे बढ़ेगा, याद रखिएगा। तो अब तीन नए सदस्य कंबोडिया, उज्बेकिस्तान और ओवरी द कोटे को यहाँ पर शामिल किया गया है। इससे हमारे जो नए सदस्यों के साथ आईसीसी एसोसिएट्स की संख्या 108 हो चुकी है, ठीक है ना। 108 टोटल कंट्रीज हो चुकी हैं, जिसमें से छियानवे एसोसिएट्स हैं और बाकी की फुल टाइम टीम्स हैं। बाकी कैसी हैं? फुल टाइम टीम्स हैं। 108 टोटल टीम्स आईसीसी की मेंबर हैं कंट्रीज, लेकिन छियानवे जो हैं वो हमारे एसोसिएट्स हैं, बाकी की फुल टाइम टीम्स हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हमारे आ, सारी की चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं कि क्रिकेट वर्ल्ड कप महिलाओं का 2025 में इंडिया में होने वाला है, है ना। 2022 का जो हमारा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है। 2023 का हमारा वर्ल्ड कप जो है वो इंडिया में होने वाला है, पचास, सब हमने आपको बता दी, ठीक है ना। आईसीसी का हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है ये दुबई में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ पर? दुबई में देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते अगला प्रश्न बनाते हैं शानदार तरीके से। वापस एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, असमिया लेखक और साहित्य अकादमी अवार्डी जिनका हाल में ही निधन हुआ, उनका नाम क्या है? अतुलानंद गोस्वामी जी हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो अणुभिराम बरुआ है, हिरोन गोहेन है या इंदिरा गोस्वामी है। सभी बच्चे जवाब देंगे। सारे बच्चों का जवाब आना शुरू हो गया है कि सर सही उत्तर होना चाहिए यहाँ पे अतुलानंद गोस्वामी। तो अतुलानंद गोस्वामी जितने लोग बोल रहे हैं, एक बार आ, ये हमको छोड़ करके गए हैं, लेकिन एक बहुत प्रख्यात और एक बहुत गुणी हमारे बीच में नहीं है। सत्तासी साल की उम्र में ये एक असमिया लेखक थे जो हमारे को छोड़ करके गए। दोस्तों यहाँ पर मैं फिर से उसकी तरफ आपका ध्यान केंद्रित करने के लिए कर बोलूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 2006 में साहित्य अकेडमी पुरस्कार इन्होंने जीता है। 2006 में इन्होंने साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता है। अब यहाँ पर इनकी हम कृतियों की बात कर लेते हैं। नाम घोरिया, राजपाट, पोलाटोंक एंड आश्रय, ये इनकी तीन प्रमुख जो चार जो हैं इनकी कृतियां हैं। अब देखिए अगर आप किसी बड़े लेवल के एग्जाम में जा रहे हैं तो यहाँ पर पूछ सकता है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सी कृतियां हैं, है ना, बड़े लेवल के एग्जाम में। तो नाम घोरिया, राजपाट, पोलाटोक और आश्रय, ये इनकी कृतियां हैं। लेकिन अब तो हमारे जो ये सोचेंगे कि इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2006 में किसके लिए मिला था, वो थे कौन? यहाँ पर था स्नेह जोड़ियर गांधी। तो इसके लिए इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार मिला था। देख रहे हैं भाई साहब, याद करना पड़ेगा एक बार, मुझे मालूम है ऐसे नहीं याद होगा, एक बार पीडीएफ में रिवीजन करेंगे। और सभी लोगों को रिवीजन करना होता है, कोई चार लोगों के लिए मैं ना होमवर्क देता हूँ ना पीडीएफ देता हूँ, सभी लोग करें। और मुझे मुझे मालूम है यहाँ पर जो आप सभी लोग आ रहे हैं ना, उनका जज्बा अलग है, वो अलग दिखाई देंगे। तो यहाँ पर कुछ और लोग जिनका निधन हुआ हमने यहाँ पर ऐड किए हुए हैं, आप इनको यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि हमारे अनंत यशवंत खरे जिनका निधन हुआ है और डॉक्टर परिदा साहब जिनका निधन हुआ है। तो ये दोनों आपके अटैच्ड हैं जो आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आता है, जुलाई 2022 में union cabinet has cleared a bill to amend the competition act in which year. हमारे यहाँ पर जो कंपटीशन एक्ट है उसको अमेंड करने के लिए जो एक्ट बनाया दो जुलाई 2022 में, वो कौन से साल में आया था? दो में, पाँच में, आठ में या ग्यारह में? सारे बच्चे जवाब देंगे। हाँ संदीप, आ, संदीप एक बार रिफ्रेश कर लोगे तो मोरक्को से यहाँ पे यहाँ पे आ जाओगे। तो यहाँ पे सारे जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए और मैं भी इस बात से पूरी तरह सहमत हूँ। सर इसमें 2002 जो है सही जवाब है। 2002 में हमारा कंपटीशन एक्ट आया था और उसको अमेंड किया गया है। तो कंपटीशन एक्ट भारत का एक अधिनियम है जिससे हमारे हेल्दी कंपटीशन को बढ़ावा देने का काम किया जाता है। इस अधिनियम में जो एकाधिकार है, मोनोपोली है, उसको खत्म किया जाए और कंपनियों के बीच में कंपटीशन आए, जिससे कि क्वालिटी, प्राइस और हमारे बाकी की चीज़ों का समन्वय बना रहे। तो 1969 में यहाँ पर इसने मोनोपोली जो अधिनियम था उसको रिप्लेस करके इंडियन कंपटीशन एक्ट आया, ठीक है ना। ये हमारे इंडियन जो कंपटीशन आयोग है उसके द्वारा इसको स्थापना की गई थी 2002 में। अब इसमें अमेंडमेंट किया गया। चलिए बात करते हैं अमेंडमेंट क्या है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 20 साल में जो हमारा कंपटीशन एक्ट 2002 है उसमें एक अमेंडमेंट के लिए विधेयक को मंजूरी दी। इस विधेयक में जो हमारा कंपटीशन रेगुलेशन है उसके इकोसिस्टम में सुधार किया जाएगा। इसका जो रेगुलेशन करता है वो हमारे देश का कौन है? सीसीआई, जिसको आप लोग क्या बोल सकते हो, हमारा competition commission of India. Competition commission of India जो है इसको हमारा रेगुलेट करेगा और इसके तहत जो बाजार में नई नई तरीकों की चीज़ें हैं उसमें वेरिएशन आएगा और किसी एक कंपनी की मोनोपोली ना रहे, इस पर भी ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इस हमारे प्रपोज्ड बिल में हमारे जो एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट है उनको नए तरीके से ला करके हमारे मार्केट को और बढ़िया बनाया जाएगा और जो है वो लोगों के लिए फ्लेक्सिबल बनाया जाएगा। ये मेन यहाँ पर आ, आ, बोल सकते हैं कि इनका मेन हमारा मोटो है।
तो सीईएम ने ब्राजील की एक परियोजना विकसित करने के लिए Bharat petroleum corporation limited BPCL की पूर्ण साहित्य वाली company Bharat petro resources limited one सोलह सौ मिलियन जो हमारे यूएस डॉलर है उसके अतिरिक्त निवेश को भी मंजूरी दी है। ठीक है, लेकिन अब मैं इसके ऊपर बात करना चाहूँगा। पहले हमारे यहाँ पर बहुत सारी कंपनियां थी टेलीकॉम की, शायद आपको भी याद होगा, जैसे कि डोकोमो हो गया, एयरसेल हो गया। अब हमारे देश में जब ये कंपनियां थी तो अचानक से जियो आई। जियो ने सस्ता करके इन सभी कंपनियों को गायब कर दिया। अब गायब होने के बाद जियो ने पहले फ्री में दिया, अब जियो की लगभग अगर आप देखेंगे एयरटेल को छोड़ दे या एक दो कंपनियों को और छोड़ दे तो इंसान के पास ऑप्शन ही नहीं है। अब जियो बोलेगा कि हम एक हज़ार में तुमको देंगे, है ना, एक हज़ार में रिचार्ज कराओगे, बोलेगा मैं दो हज़ार में दूंगी, दो हज़ार में रिचार्ज कराओगे। तो ये जो हेल्दी कंपटीशन का माहौल बने रहने के लिए एक दो मार्केट में कम से कम होने चाहिए प्लेयर, जिससे इनको डर लगा रहे कि मैंने कीमतें बढ़ाई तो भैया हमारा काम जो है वो तमाम हो जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी होता है, इसी के संदर्भ में ये अमेंडमेंट लाया गया था। चलिए आगे चलते हैं। दिनेश सहारा फाउंडेशन ने हमारे यहाँ पर एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देने की घोषणा की है और ये कौन से क्षेत्र में दिया जाएगा? संगीत, भौतिकी, साहित्य या मेडिसिन? सारे बच्चे जवाब देंगे। तो सारे बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर सही जवाब होना चाहिए। यहाँ पे कौन सा? तो एयरटेल का नेटवर्क मुझे अच्छा लगता है, ये मेरा पर्सनल थिंग है। एयरटेल का नेटवर्क आप, मैं अपने गांव में भी चला जाता हूँ, वहाँ पे भी एयरटेल का नेटवर्क बना रहता है, ठीक है ना। तो एयरटेल का नेटवर्क मेरे को अच्छा लगता है, मैं, मैं उसका ऐड नहीं कर रहा हूँ, मेरे को लगता है हर जगह वो आता है, हर जगह पे। कम से कम आप बात तो कर सकते हैं, पता चला गाँव में गए लगा ही नहीं रहे, अब रिंकिया नाराज़ ना हो जाए कि हमारा जो है वो फ़ोन नहीं किया, अजितवा फ़ोन काहे नहीं किया हमारा, तो रिंकिया के लिए अजितवा को एयरटेल का नेटवर्क लेना पड़ता है। तो music is right answer. Dinesh Sahab foundation जो अवार्ड है, आ, ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ये हमारे किसके म्यूजिक के क्षेत्र में दिया जाएगा, है ना, एक्सीलेंस ऑफ म्यूजिक, म्यूजिक में दिया जाएगा। तो देखिए ये हमारे दो ऐसे हमारे कलाकार हैं जिनका हाल में ही देहांत हुआ, एक तो लता दीदी हैं और दूसरे कौन है, पंडित शिव कुमार शर्मा जी। ये दोनों एक बहुत बड़ी प्रतिभा थे जो हमको छोड़ के गए और इन्हीं को याद करने के लिए Dinesh Sahara life time achievement award for music industry के लिए दिया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। अब ये दिया जाएगा, इसके लिए एक ट्रॉफी, कुछ पैसा ये दिया जाएगा और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इससे पहले अगर हम देखेंगे तो हमारे इवेंट में आ, आपने देखा होगा शिव कुमार शर्मा और लता मंगेशकर जी के सामने कैंडल जला करके और ये अवार्ड की शुरुआत की गई थी। चलिए आगे चलते अगला प्रश्न देखते हैं। ओडीआई क्रिकेट टीम में भारत की रैंकिंग पूछ लेते हैं। पहली है, दूसरी है, तीसरी है या चौथी है? हमारी रैंकिंग क्या है? What was what was our ranking in ODI cricket? तो भैया फिर से <coughs> ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा कि हमारे क्रिकेट में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हुए और तीन जीरो से जो है वो हमने वेस्ट इंडीज को हरा दिया। सातवें हमारे इस साल के सातवें कप्तान क्रिकेट के शिखर धवन बनाए गए, है ना। शिखर धवन जो है ये सातवें कप्तान बनाए गए और यहाँ पे अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान की जो रैंकिंग है वो तीन जीरो से है। दोस्तों अभी तक हमने वेस्ट इंडीज को जो है वो कभी भी उस क्लीन स्वीप नहीं दी, हराया बहुत बार है, लेकिन क्लीन स्वीप का मतलब है कि जितने मैच खेले उतने में हरा रहे हैं, जितने मैच खेले उतने में हरा रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो न्यूजीलैंड नंबर एक पर बना हुआ है जिसके 128 पॉइंट है, इंग्लैंड नंबर दो पे बना हुआ है, इंडिया और पाकिस्तान तीन और चार पर बने हुए हैं। तो ये हमारे ओडीआई टीम रैंकिंग है जो आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रही है, दिख रहा है ना सभी को? तो ये ओडीआई टीम रैंकिंग है जो आप सभी को यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया की पोजीशन तीसरे नंबर पे है और न्यूजीलैंड नंबर एक पर है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न हमारे सामने क्या आता है। यहाँ पर मंकी पॉक्स के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए पहला first time isolated in India by the हमारे एनआईवी, ये हमारे एनआईवी कहाँ पर है? पुणे में, कोलकाता, बंगलुरु या चेन्नई? सभी बच्चों को जवाब देना है। तो नेशनल नहीं, इंटरनेशनल इमरजेंसी के तौर पर मंकी पॉक्स जो है ये पूरे वर्ल्ड में फैल रहा है। अट्ठारह हज़ार के नियर अबाउट केसेस हो रहे हैं और इसके जो ट्रांसमिशन की दर है ये मैन टू मैन फैल रहा है। मैन टू मैन जो हमारे फ्लूइड होते हैं, उनके लिनन क्लॉथ्स होते हैं, है ना, उनसे ये फैल रहा है। तो डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर कई सारी वार्निंग्स जारी की हुई हैं इसको लेकर के। तो मंकी पॉक्स के एक आइसोलेटेड स्ट्रेन के बारे में हमारे वीरोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है पुणे ने बताया। नेशनल वीरोलॉजी इंस्टीट्यूट पुणे में आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से कुछ ही दूरी पे है। तो यहाँ पर हिंदुस्तान टाइम्स की एक ट्वीट है, National Institute of Virology in Pune under ICMR has isolated the monkey pox virus from from the clinical specimen of a patient which can pave the way of development of diagnostic kits and vaccine against disease. तो ये एक अलग तरीके का हमारा विरोलॉजिस्ट मंकी पॉक्स का जो है आइसोलेटेड हमारा जो डिपार्टमेंट है उसमें इस स्टेन की जांच की जा रही है, इसको क्रिस्टलाइज करके कैसे न्यूट्रलाइज किया जाए, इसके मैकेनिज्म में कौन-कौन सी दवाई दी जाए, वो सब अब हमारे जो है वो डॉक्टर और साइंटिस्ट यहाँ पर बनाने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं तो मंकी पॉक्स जो है ये पहली बार हमारे ये national institute of virology Pune में आइसोलेट करके स्टेन किया जा रहा है, इसके बारे में जानकारी ली जा रही है। तो एनआईवी के बारे में सभी को पता है कि Indian Council of Medical Research ICMR के अंडर में काम करता है, है ना। तो genomic sequence of the Indian strain has 99.85% match with the Western Africa strain. जो इंडिया में पाया जाने वाला है ये पूरी तरीके से जो वेस्टर्न अफ्रीका जहां से इसका उत्पन्न हुआ है उससे पूरी तरीके से मिलता हुआ है, ठीक है ना। तो monkey pox is a actual viral disease, virus से होने वाली है। इसके सिम्टम्स हैं लीवर फीवर आता है सबसे पहले, लिम्फ नोड्स में हमारे ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है और बड़ी कर देता है उनको। शरीर पर छोटे छोटे से दाने हो जाते हैं, जैसे आपने चिकन पॉक्स और हमारे मीजल्स में देखा होगा, स्मॉल पॉक्स में देखा होगा, तो सेम उसी तरीके से इसके काफ़ी कुछ जो लक्षण स्मॉल पॉक्स से मिलते हैं, जो कि डब्ल्यू एच ओ ने 1980 में, 1980 में जो है जिसको पूरी तरीके से एलिमिनेट करके बता दिया था स्मॉल पॉक्स को। अब इसके ऊपर स्मॉल पॉक्स की हमारे पास पहले से ही वैक्सीन उपलब्ध है, तो इसकी वैक्सीन बनने में मुझे लगता है कि ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है। लेकिन फिर भी ये वक्त जो है हम सभी लोगों के साथ प्रिकॉशन से रहने का और वापस से आप लोग थोड़ा सा कभी भी जाए बाहर से आए तो अपने हाथों को धोइए, कपड़ों को चेंज करिए, क्योंकि हो सकता है कि आप में वो इन्फेक्शन ना स्प्रेड करे, आपके घर में जो आ, बाकी के लोग उनको स्प्रेड कर सकता है। तो ये थोड़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखिए, बाकी का है ना ऊपर वाला। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अंतर्राष्ट्रीय शतरंज ओलंपियाड में वेलकम थीम की रचना कौन किसने की है? चवालीसवां हमारा जो चेस ओलंपियाड है वो चेन्नई में शुरू हो चुका है। पहली बार हिंदुस्तान में और 30 साल के बाद ये हमारा जो चेस ओलंपियाड है वो एशिया में लौट रहा है। और याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट ये है, सारे बच्चे बोल रहे हैं सर यहाँ पर होना चाहिए हमारे A R Rahman. A R Rahman जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। तो वेलकम थीम जो कि हमारे चेस ये ओलंपियाड का है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। ये गाया है हमारे या कंपोज किया है किसने, ए आर रहमान जी ने, ठीक है। तो A R Rahman welcome to Namma Ooru, ये हमारा तेलंगाना तमिल में नाम है, तेलंगाना बोला हूँ, तमिल में नाम है। तो वर्मा वेलकम टू तमिलनाडु, ये इस तरीके का वर्ड है। तो ये हमारा तमिल में गाना है जो कि ए आर रहमान ने लिखा हुआ है। जैसे कि मैं पहले आपको बताया कि जो हमारा चेस ओलंपियाड है तीस सालों के बाद हिंदुस्तान में तीस सालों के बाद एशिया में और पहली बार हिंदुस्तान में हो रहा है। दोस्तों इसकी शुरुआत हमने आपको पहले बताया था कि नरेंद्र मोदी जी ने उस मसाल को जला करके किया था दिल्ली से और उसको फिर यहाँ पर लाया गया। थम्बी यहाँ का मस्कट है और इंडियंस का परफॉर्मेंस देखेंगे। लेकिन कल एक चौंकाने वाली बात सामने आई कि पाकिस्तान ने अपनी जो टीम है उसको भेज करके बाद में बाइकआउट कर दिया कि भैया हम ये इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। तो पाकिस्तान की कूटनीतियाँ शायद उसको खुद नहीं समझ में आती होगी वो क्या कर रहा है, ठीक है ना। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा। अब ये कहाँ पर हो रहा है, तो खेल चेन्नई से लगभग 50 किलोमीटर दूर यूनेस्को हेरिटेज ममल्लापुरम में इसको आयोजित कराया जा रहा है। इसमें हमारे कितने देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं, 180 देश के लगभग हमारे 2000 से अधिक दर्शक जो है यहाँ पर आने वाले हैं। यहाँ के हमारे जो टीजर किसने जारी किया है, तो सुपरस्टार रजनीकांत भी इस टीजर को जारी करने के लिए यहाँ पर पहुंचे थे। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या होने वाला है, कौन-कौन इस ओलंपियाड में तहलका मचाने वाला है। 180 देशों के साथ यह टूर्नामेंट काफ़ी शानदार चलेगा, ठीक है। चलिए आगे जब चलते अगला प्रश्न हमारे सामने आने से पहले हमारे यहाँ पर 6 जुलाई को तमिलनाडु की एक और यहाँ पर आप देख सकते हैं ई इलियाराज जो कि राज्यसभा के सदस्य नामित किए गए हैं रामनाथ कोविंद जी के द्वारा, जो उस समय राष्ट्रपति थे। तो इलियाराज और साथ ही साथ एक और जिनको हम लोग पयालू एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं, वो भी तमिलनाडु से राज्यसभा के मेंबर नॉमिनेट किए गए हैं। जरा आप बताइए पयोली एक्सप्रेस हम किनको बोलते हैं? इलिया एयाज यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, और पयोली एक्सप्रेस के नाम से हम किसको जानते हैं? तो जनता बोली है सर पयोली एक्सप्रेस के नाम से हम लोग जानते हैं हमारे यहाँ की पीटी उषा जी को। तो दोनों को राज्यसभा में रामनाथ कोविंद जी ने नॉमिनेट किया है। अगला प्रश्न आपके सामने, यहाँ पे आपको बताना है कि which of the following bridge has been painted like chess board for the 2022 chess olympiad in 28 July. इनमें से एक ब्रिज है हमारे चेन्नई का, जिसको एकदम आपका जो चेस बोर्ड होता है ना उस तरीके से पेंट किया गया है। उस ब्रिज का नाम क्या है? ब्रोकन ब्रिज है, नेपियर है, अन्ना ब्रिज है या पेरियार ब्रिज है? बहुत बढ़िया दोस्तों, तो सारे बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर सही उत्तर होना चाहिए। क्या जवाब होना चाहिए यहाँ पे? तो यहाँ पर नेपियर ब्रिज की तरफ अगर आप जाएंगे, चेन्नई का नेपियर ब्रिज, ये देखिए कितना बढ़िया, और हमारे कंप्यूटर जी कितना बढ़िया काम करते हैं, देख रहे हो। तो ये पूरी तरीके से नेपियर ब्रिज जो है चेन्नई का हमारा पेंट कर दिया गया जैसे चेस बोर्ड होता है, हैं? अन्ना ब्रिज वाले नहीं। <clears throat> तो चेन्नई शहर का आइकॉनिक ब्रिज नेपियर ब्रिज है, जो हमेशा अपनी खूबसूरती और थीम से सजाने के लिए जाना जाता है। अब हमारे यहाँ पर पहली बार चेस ओलंपियाड हो रहा है फोर्टी फोर्थ नंबर का, तो भैया इसको चेस बोर्ड की तरह सजा दिया गया, मजा आ गया एकदम देख करके। नेपियर ब्रिज जो है ये कुवम नदी पर बना हुआ है। किस पे? कुवम नदी पर बना हुआ है, और इससे आप फोर्ट सेंट जॉर्ज और मरीना बीच को जोड़ता है। जो हमारा आप आ, सेंट जॉर्ज का जो फोर्ट है और मरीना बीच, जो कि पूरे इंडिया का सबसे बड़ा बीच है। बीच का मतलब क्या होता है? हाँ, जिस समुद्र के किनारे जो घूमने वाली जगह होती है उसको बीच बोलते हैं। इनके बीच में बनाया गया। इसे 1969 में फ्रांसीसी गवर्नर नेपियर ने बनाया था, जिसकी वजह से इसका नाम नेपियर रख दिया गया है। समझ रहे हो कि नहीं? चलिए, तो यहाँ पर आप सभी लोगों ने देखा है <clears throat> कि काफी महत्वपूर्ण है ये पुल नेपियर ब्रिज। तो यहाँ पर भी आप लोग ये प्रश्न आराम से बना लेंगे। अब यहाँ पर इनमें से कौन से स्टेडियम में जो है यह हमारा अंतर्राष्ट्रीय चेस ओलंपियाड हो रहा है। आपको फिर से चेस ओलंपियाड पे क्वेश्चन बनाना है, बताइए क्या होना चाहिए। तो सारे के सारे बच्चे यहाँ पर बता रहे हैं कि सर सबसे बड़ा जो बीच है वो आपने बताया मरीना बीच है, एग्जाम में पूछेगा। अब ये बताइए, तो सारे बच्चे फिर से जवाब दे रहे हैं कि सर यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, इंडोर स्टेडियम में ये हो रहा है। तो देखिए ये मोदी जी का वेशभूषा देखिए, हैं पहन लिए हैं, हैं लुंगी डांस। तो inaugurated the forty fourth FIDE chess olympiad by honourable prime minister Narendra Modi. ये जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम चेन्नई में आयोजित किया जा रहा है। 28 से लेकर के 10 अगस्त तक ये टूर्नामेंट होगा, है ना। 180 से भी ज़्यादा देश के हमारे यहाँ पर लोग आने वाले हैं। तो मल्लामपुरम या महाबलीपुरम के पास में ये हमारा ये पड़ता है, चेन्नई से लगा हुआ है, जिसको हम लोग क्या जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम के नाम से जानते हैं। द्रौपदी मुर्मू जी के ऊपर एक प्रश्न है जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है बहुत ज्यादा है। द्रौपदी मुर्मू हमारे देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी। ये चुनाव कैसे होता है इसके ऊपर आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा होगा, नहीं देखा है तो एक बार फिर से मैं वो लिंक डाल दूंगा कि कैसे वोटिंग होती है और इस बार की वोटिंग का परसेंटेज क्या था। अगर आप यहाँ पर अपने और बड़े लेवल के एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो कितना परसेंटेज जो है वो द्रौपदी मुर्मू जी को मिला हुआ है।
तो यहाँ पर विभा का मानना 71 है ना, और नेहा का मानना, अभिषेक का मानना 71, लेकिन यहाँ पर जो सही जवाब है वो है कितना, वो है हमारा 64% वोटिंग परसेंटेज का जो है वोट इनको मिला है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो द्रौपदी मुर्मू जी को कितने वोट मिले हुए हैं round one, round two, round four, मतलब यहाँ पे देखेंगे तो हमारे एम एल एज और एम पी 540 थे, फिर हमारे आ, कुछ स्टेट के, फिर अलग स्टेट के, फिर अलग, तो एम एल एज के ये वोट है, है ना। तो टोटल इनको वोट मिले कितने, आ, इतने वोट मिले हुए हैं, जबकि यशवंत सिन्हा जी को हमारे इतने वोट मिले हुए हैं, ठीक है। अब ये टोटल हमारे अगर वोटर्स का कितना 64% जीती हुई है द्रौपदी मुर्मू जी, ठीक है। तो ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। चौंसठ परसेंट टोटल वैलिड वोट के इनको दिया गया है। आप सभी को पता है कि ये हमारे फर्स्ट ट्राइबल वुमेन प्रेसिडेंट है हिंदुस्तान की। ये हमारे संथाल कमेटी से आती हैं, ये भी एग्जाम में आपको याद रखना है। संथाल कमेटी अब और ज़्यादा चर्चा में आ गई क्योंकि इस कमेटी से ये आती हैं, हमारे देश की सबसे ऊंची पोस्ट पर बैठी हुई हैं। संथाल की सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो झारखंड में देखने को मिलेगी, समझ रहे हो कि नहीं। चलिए तो दोस्तों ये क्लास थी बड़ी इंपॉर्टेंट, मेरे को बड़ा मजा आता है इस छः बजे में, एक अलग तरीके का नशा है मुझे इस क्लास को पढ़ाने का। शायद यहाँ पे अगर कभी चार बच्चे भी पढ़ेंगे तो भी मैं इस क्लास में पढ़ाता रहूँगा। इस क्लास को पढ़ना और पढ़ाना मेरे लिए एक बहुत ही ज़्यादा आनंददायक बात है और सोचता हूँ शायद आप भी इस क्लास का हिस्सा बन करके आपको भी थोड़ा बहुत मज़ा आता होगा। यहाँ पर हम लोग बहुत सारी बातें सीखते हैं और अपने अंदर एक वो कॉन्फिडेंस को डेवलप करते हैं जो एक कॉन्फिडेंस एक हमारे एग्ज़ाम देने वाले एस्पिरेंट के अंदर होना चाहिए। इस क्लास की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल GK GS with Pankaj Chaubey sir में मिल जाएगी। दोस्तों सबसे ज़्यादा मजा आती है कि जब आप भी पढ़ते हैं और सामने वाला भी पढ़ाने के लिए आपको उत्सुक है, तो दोनों का जब ये कॉम्बो बनता है तो वो दुनिया की किसी भी किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं। तो आइए मेरे साथ रोज सुबह छः बजे इस current affairs की क्लास में, ठीक है। तो इसी के साथ आज की क्लास को खत्म करेंगे, लेकिन अगर आपका Testbook पास खत्म हो गया है तो आप भी अपने दोस्तों को बता सकते हैं P A C P A S S pack pass coupon code यहाँ पर लगाइए तो आपको जो Testbook पास है वो कितने में मिलेगा, वो सिर्फ तीन सौ साठ रुपये मिलेगा, जहाँ पे आपके सारे एग्जाम्स के जो टेस्ट हैं ओपन हो जाएंगे। बस दो दिनों के लिए तीन सौ साठ रुपये में, उसके बाद फिर से यह चार सौ निन्यानवे में हो जाएगा। दोस्तों अगर यहाँ पर हम लोग बात करते हैं <clears throat> हम लोग यहाँ पर अगर बात करते हैं तो हमारा अगर आप Testbook SuperCoaching में जुड़ना चाहते हो, एसएससी स्टेनोग्राफर से लेकर के सीजीएल की तैयारी है ना, जेई से लेकर के हमारे किसी, तो पंकज सी कूपन कोड लगाइए, पंकज चौबे मेरा नाम है, तो भैया ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बड़ा ही मजा आया, लेकिन आज की क्लास का होमवर्क बाकी है। How many players in a chess game, <laughs> बहुत ईजी क्वेश्चन पूछ लिया कंप्यूटर जी, हैं। How many players in chess games, Draupadi Murmu belongs to which tribes, competitive index में इंडिया की रैंक क्या है, and how many Ramsar site. सभी के लिए बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं कि आप में से जो दिलचस्प लोग होंगे वो इनका जवाब देंगे और आपको ये भी बताना है क्लास कैसी लगती है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद एंड मिलते हैं ग्यारह बजे वाली क्लास में, जहां पर हम जीए का रिवीजन करेंगे। ठीक है, बाय।